World cup 2023, विश्व कप 2023 बात करेंगे आज हम खेले जाने वाले मुकाबले नीदरलैंड वर्सेस न्यूजीलैंड की, जो होगा मैच नंबर छः, खेला जाएगा 9 अक्टूबर 2023 को दोपहर दो बजे से और ये खेला जाएगा राजीव गांधी इंटरनेशनल स्टेडियम हैदराबाद के अंदर। इस मुकाबले की बात करेंगे, match preview, pitch report, key players, head to head record और इस मैच का विनर कौन रहने वाला है, उन सब चीज़ों पर नज़र डालेंगे। तो अगर आप पहली बार हमारे चैनल पर विजिट कर रहे हैं, जल्दी जल्दी हमारे चैनल को सब्सक्राइब कीजिए, साथ ही साथ नोटिफिकेशन के बेल आइकन को ऑन कर लीजिए। Nine seven double one six five nine five four nine ये हमारा WhatsApp नंबर है। किसी भी मैच की कंफर्म विनिंग रिपोर्ट के लिए I P L, C P L, B B L, P S L, world cup, T twenty, international, all kind of cricket matches की रिपोर्ट के लिए आप हमसे जुड़ सकते हैं। साथ ही साथ CRICKET BETTING TIPS, KHAI LAGAI TIPS, SESSION TIPS के लिए आप हमसे कांटेक्ट कर सकते हैं। Nine seven double one six five nine five four nine ये आपकी लाइफ चेंजिंग नंबर है। मोबाइल को मैं अपने इस नंबर को सेव कीजिए और जुड़ जाइए हमारे साथ WhatsApp पे। साथ ही साथ हमारे Telegram को ज्वाइन कर लीजिए। विराट भाई फोर्टी फाइव हमारा Telegram का यूजर नेम है, आपको लिंक डिस्क्रिप्शन में मिल जाएगा, आप लिंक से ज्वाइन कर सकते हैं। आप WhatsApp से हमसे जुड़ के हमसे Telegram का लिंक लेके ज्वाइन कर सकते हैं या फिर आप सीधा सर्च करके भी ज्वाइन कर सकते हैं। फेक चैनल से सावधान रहिएगा, हमारे नाम से बहुत सारे फेक चैनल मार्केट में चल रहे हैं। ओरिजिनल चैनल वही है जिस चैनल के अंदर आपको ये नंबर आपको मैसेज के साथ शो होता है। चलिए वीडियो पे आते हैं, बात करते हैं दोनों ही टीमों की प्लेइंग इलेवन पे। तो न्यूजीलैंड की बात करें तो न्यूजीलैंड में डेवन कॉनवे, will young आपको ओपन करते नजर आएंगे। उसके बाद Rachin Ravindra, Daryl Mitchell, Tom Latham. उसके बाद आपको मिलेंगे Glenn Phillips, Mark Chapman, Jimmy Neesham, Mitchell Santner. Total नौ नंबर तक इनके पास बैटिंग है। इतनी अच्छी बैटिंग लाइनअप के साथ खेल रहा है न्यूजीलैंड इस बार। लॉकी फर्ग्यूसन फर्स्ट मैच नहीं खेले थे, अगर लॉकी फर्ग्यूसन वापस आते हैं तो हो सकता है कि जिम्मी नीशम को बिठा दिया जाए। जिम्मी नीशम की जगह लॉकी फर्ग्यूसन आपको खेलते नज़र आ सकते हैं। तो भी काफ़ी अच्छी बैटिंग लाइनअप और काफ़ी अच्छी बॉलिंग के साथ आपको न्यूजीलैंड मिलेगा। ट्रेंट बोल्ट, मैट हेनरी, अगर लॉकी फर्ग्यूसन आते हैं तो लॉकी फर्ग्यूसन तीन बेस्ट फास्ट अटैक इनके पास होंगे। उसके साथ फिर Mitchell Santner, Daryl Mitchell, Rachin Ravindra, ये इनके पास बॉलिंग ऑप्शंस रहेंगे। नीदरलैंड की बात करें तो Max O'Dowd, Vikramjit Singh, Colin Ackermann, Bas de Leede, Scott Edward, Teja Nidamanuru, Paul van Meekeren, Logan van Beek, R van der Merwe, Aryan Dutt और साकिब जुल्फिकार। ये रहेगी प्लेइंग इलेवन नीदरलैंड की। नीदरलैंड की बात करें तो छोटी टीम है, न्यूजीलैंड के सामने बहुत छोटी टीम है और नए लड़के हैं, कोई बड़ा एक्सपीरियंस नहीं है। लेकिन हाँ, अगर बैटिंग की बात करें तो बैटिंग में कुछ अच्छे बैट्समैन इनके पास हैं, जैसे कि मैक्स ओ'दाउद हो गया, विक्रमजीत सिंह हो गया, कॉलिन एकरमैन हो गया, स्कॉट एडवर्ड हो गया। ये इनके पास काफ़ी अच्छे बैट्समैन हैं। और कभी-कभी क्या होता है ना कि चींटी भी हाथी का शिकार कर देती है जब उसका दिन होता है, तो छोटी टीमों का ऐसा ही होता है।
अगर आपको टी ट्वेंटी वर्ल्ड कप की याद हो तो नीदरलैंड ने टी ट्वेंटी वर्ल्ड कप में साउथ अफ्रीका को हरा दिया था और सेमीफाइनल में जाने से रोक दिया था। तो कभी-कभी छोटी टीमें भी बड़ी टीमों में भारी पड़ जाती है। बात करें पिच रिपोर्ट की तो मैच खेला जाएगा हैदराबाद के अंदर। ये हैदराबाद के अंदर मैच खेला जाएगा हैदराबाद स्टेडियम में। इस स्टेडियम की बात करें तो इस ग्राउंड पर टोटल सात मैचेस खेले गए हैं, जिसमें से फर्स्ट बैट करते हुए टीम चार मुकाबले जीती है और सेकंड बैट करते हुए टीम तीन मुकाबले जीती है। बात करें एवरेज स्कोर की तो एवरेज स्कोर इस ग्राउंड का 290 रन देखने को मिला है और हाईएस्ट स्कोर की बात करें तो 350 रन का हाईएस्ट स्कोर है इस ग्राउंड पर। लोएस्ट स्कोर जहां एक सौ चौहत्तर रन है, वहीं अगर स्कोरिंग पैटर्न पर नज़र डालें तो 200 से नीचे का स्कोर यहाँ पर एक बार भी नहीं लगा है। 200 से 250 के बीच में तीन बार और 250 से 300 के बीच में एक बार स्कोर गया है और 300 से ऊपर यहाँ पे तीन बार स्कोर गया है। अगर इस ग्राउंड का हम पिछले कुछ इनिंग का एवरेज स्कोर देखें तो 287 पिछले कुछ इनिंग का फर्स्ट इनिंग का एवरेज स्कोर है। और अगर इस ग्राउंड की हम बात करें पेसर्स और स्पिनर्स की तो लास्ट 10 मैचेस में 46 विकेट स्पिनर्स ने लिए हैं, 92 विकेट्स पेसर्स ने लिए हैं। तो इस ग्राउंड पे पेसर्स को काफ़ी अच्छी हेल्प रहती है। दोनों ही टीमों का अगर हम टीम कंपैरिजन करें फॉर्म को देखते हुए तो दोनों ही टीमें अपने दस दस मुकाबले जो लास्ट खेली हैं उसमें से सात मुकाबले न्यूजीलैंड जीत के आई है। दो सौ बावन रन एवरेज स्कोर रहा है न्यूजीलैंड का और तीन सौ छियालीस न्यूजीलैंड ने हाईएस्ट स्कोर किया है। एक सौ सैंतालीस न्यूजीलैंड का लोएस्ट स्कोर है लास्ट दस मैच में। नीदरलैंड पर नज़र डालें तो नीदरलैंड लास्ट दस मैच में से अपने पाँच मैच जीती है, जिसमें से दो सौ तैंतालीस इनका एवरेज स्कोर है। तीन सौ चौहत्तर नीदरलैंड ने हाईएस्ट स्कोर बनाया है और एक सौ चार नीदरलैंड का लोएस्ट स्कोर रहा है। बात करें की प्लेयर्स की तो अगर आप न्यूजीलैंड में की प्लेयर्स पर नज़र डालें तो Devon Conway, Daryl Mitchell, Rachin Ravindra, इन तीन बैट्समैन के बैटिंग बल्ले से आपको अच्छे रन देखने को मिल सकते हैं। डेवन कॉनवे और रचिन रविंद्रा अच्छी फॉर्म में चल रहे हैं, इनका बल्ला फिर बोलता नज़र आ सकता है। उसके अलावा बॉलिंग की बात करें तो ट्रेंट बोल्ट, मैट हेनरी और मिशेल सेंटनर की तरफ से आपको अच्छी बॉलिंग देखने को मिलेगी। अगर लॉकी फर्ग्यूसन आते हैं तो लॉकी फर्ग्यूसन भी काफ़ी अच्छी बॉलिंग करते हैं आपको नज़र आ सकते हैं। नीदरलैंड की बात करें तो नीदरलैंड में आपको बैटिंग में Colin Ackermann, Scott Edward, Teja Nidamanuru के बल्ले आपको बोलते दिख सकते हैं, इनके बल्लों से आपको रन देखने को मिल सकते हैं। बॉलिंग की बात करें तो लोगन वैन बीक और पॉल वैन मैकरीन और साकिब जुल्फिकार आपको अच्छी बॉलिंग करते दिखाई दे सकते हैं। अब दोनों टीमों के अगर हम हेड टू हेड मुकाबलों की बात करें तो दोनों ही टीमें अब तक चार बार आमने सामने आई हैं, जिसमें से चार के चार मुकाबले न्यूजीलैंड ने अपने नाम किए हैं। तीन मुकाबले न्यूजीलैंड ने अपने न्यूजीलैंड में जीते हैं मैच खेलते हुए और एक मुकाबला न्यूट्रल ग्राउंड पर जीता गया है। वर्ल्ड कप का ये मुकाबला था जो लास्ट ईयर वर्ल्ड कप में ये 2019 में आमने सामने आई थी।
नीदरलैंड न्यूजीलैंड के सामने कोई भी मुकाबला नहीं जीत पाया है, ना अपने घर पे, अपने घर पे तो वो मैच खेला ही नहीं है बाहर और ना न्यूजीलैंड के अंदर। तो उनका जो कॉलम है वो आपको सारा जीरो जीरो में मिलेगा, सिर्फ लॉस्ट वाला कॉलम आपको चार नंबर में दिखेगा। अब बात करें विनिंग प्रेडिक्शन की, तो विनिंग प्रेडिक्शन कहती है कि ये जो मुकाबला है 99% न्यूजीलैंड विन करेगा और एक परसेंट चांस रहेंगे नीदरलैंड के विन करने के। अब अगर नीदरलैंड पे किस्मत मेहरबान होती है तो इस मैच में कुछ अच्छा आपको देखने को मिल सकता है, अदरवाइज ये मैच सीधा सीधा होने वाला है। वीडियो पसंद आई हो तो वीडियो को लाइक कीजिएगा, शेयर कीजिएगा और चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए। जिन लोगों ने अभी तक चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है, पूरे वर्ल्ड कप में हर एक मैच की प्री प्रेडिक्शंस आपको यहाँ देखने को मिलेगी जो आपके बहुत हेल्पफुल रहने वाली है। क्योंकि किसी भी मैच में अगर आपको इंटरेस्ट लेना है, आप किसी भी मैच में अगर आपको प्रॉफिट अर्न करना है, तो वो मैच कहाँ पे हो रहा है, कौन से प्लेयर्स उसका पार्ट होने वाले हैं, कौन सा बॉलर, कौन से प्लेयर्स अच्छा परफॉर्म करने वाले हैं और पिच कैसी रहने वाली है, अगर ये इन्फॉर्मेशन आपके पास है तो आप आसानी से कैलकुलेट कर सकते हैं कि कौन सी टीम पे जीतने के चांसेस होने वाले हैं। तो चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए, साथ ही साथ nine seven double one six five nine five four nine ये नंबर सेव कर लीजिए, आप लोगों को बहुत काम आएगा। Thank you for watching, take care.